हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं रजनीश सुथार और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ स्विफ्ट गाड़ी में ये आपको coolant बॉटल दिख रही है, इसमें ऑयल और coolant mix हो रहा है। तो इसका क्या प्रॉब्लम है, इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ एक एक चीज़ के बारे में मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहना है। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये coolant बॉटल आपको दिख रही है, मैं आपको अंदर दिखा देता हूँ। ये ऑयल है अंदर और मैं हाथ से निकाल के आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हो ऑयल और coolant अंदर मिक्सिंग हो रहा है। इससे क्या इंजन में नुकसान तो हो ही सकता है। तो इसको इसका ये प्रॉब्लम निकालना भी ज़रूरी है और क्या क्या चीज़ चेंज करनी है इसमें, इसमें मैं आपको पूरा वीडियो में दिखाऊंगा कि क्या क्या पार्ट चेंज करने पड़ेंगे इसमें और क्या क्या चीज़ क्लीनिंग करनी पड़ेगी। इसका बम्पर वगैरह हमने अभी खोल दिया है। तो ये फिल्टर असेंबली आपको दिख रही है, इसके ऊपर जो लगा है ये एल्यूमिनियम वाला भाग दिख रहा है आपको, ये वाला चेंज करेंगे हम ओनली, क्योंकि पूरा फिल्टर असेंबली चेंज करेंगे तो इसमें मिनिमम तीन से चार हज़ार के आसपास खर्चा लग जाता है। तो एक हज़ार से पंद्रह सौ में ये ऊपर का इंटर जो ऑयल कूलर है वो हमको मिल जाता है। तो इससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। इसके लिए कई मिस्त्री पूरा का पूरा फिल्टर असेंबली जी चेंज कर लेते हैं, लेकिन ये अलग से मिल जाता है। तो क्या है, कम खर्चे में पार्टी को कोई कम खर्चा ही करवाना, क्यों ज़्यादा करवाना है, इसका ध्यान रख के हमें ओनली फॉर इंटरकूलर का, सॉरी ऑयल फिल्टर का जो ये ऑयल कूलर प्लेट है वही चेंज करना है, ये वाला। तो इसका कुछ ज़्यादा नहीं है खोलने में, आपको दिख रहा होगा आसपास में पांच बोल्ट है, वो खोल के इसको निकाल देना है। तो इससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ खोलने से पहले कि हमने ये coolant निकाला है और coolant के अंदर आपको ऑयल दिख रहा होगा अभी। तो आप देख सकते हो इस तरह से अंदर ऑयल मिक्सिंग हो गया है। तो पूरा coolant निकालेंगे फिर भी उसके बाद भी अंदर थोड़ा बहुत ऑयल रह जाता है, तो उसको कैसे निकालना है, तो इसमें क्या क्या चीज़ क्लीन करवानी पड़ेगी, इसके लिए हमें पूरा ये रेडिएटर और ये ऑयल जो coolant बॉटल और रेडिएटर है, इन दोनों को तो खोल के हम अंदर डीजल डाल के फिर वॉशिंग करवाएंगे और रेडिएटर को खोल के सर्विस करवा देंगे अंदर से। तो इस तरह से हम पहले इसका रेडिएटर खोल लेते हैं फटाफट से। थोड़ा वीडियो को मैं भगा रहा हूँ। दोस्तों आपको ये बोल्ट दिख रहे हैं, रेडिएटर खोलने के लिए हमें इसका आगे का पैनल खोलना पड़ेगा। तो इसके तीन बोल्ट है, ऊपर दो और एक नीचे, दोनों साइड मिला के छः बोल्ट है। तो इसको हम पहले खोल लेते हैं। इसका पैनल का बोल्ट खोल दिया और अभी हमारा रेडिएटर बाहर निकालने के लिए हमें जो एसी का साइड में जो पाइप वगैरह रहता है, आगे कंडीशनर लगा हुआ है, तो इसका ध्यान रख के निकालना पड़ता है कि कहीं पाइप वगैरह डैमेज ना हो जाए। और इसको कंडीशनर को हम नहीं निकालते क्योंकि इसका गैस निकल जाएगा, तो फिर से हमें गैस अलग से डालना पड़ेगा, तो खर्चा ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरह से हम निकाल देते हैं ध्यान रख के। तो अभी रेडिएटर निकाल दिया है और मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा पार्ट अभी क्लीन दिख रहा है आपको सामने। तो ये वाला एरो वाला पार्ट हमें चेंज कर लेना है ओनली। तो इसको हम पहले फटाफट से खुलवा लेता हूँ मैं। इसके सारे बोल्ट वगैरह मैं खोल दिए, आप देख सकते हो इसका पूरा बोल्ट वगैरह खुल गया और ये इसको निकाल लेता हूँ। और अभी आप अंदर देख सकते हो, ये इसके अंदर ऑयल और पानी दोनों अलग अलग लेयर में चलता है। इसके अंदर जाली रहती है अलग अलग ऑयल के लिए और पानी के लिए, और ये ऑयल को उसका टेम्परेचर मेंटेन रखने के लिए काम करता है। इसके अंदर से ही क्या है, वो पतली पतली अंदर जाली रहती है, तो अंदर से ही लीकेज हो जाता है। तो निन्यानवे परसेंट इसी में प्रॉब्लम रहता है।
कभी कभार कोई गाड़ी में प्रॉब्लम हेड में भी हो जाता है, तभी भी ऑयल और पानी मिक्स हो जाता है। लेकिन अगर पानी के अंदर ऑयल मिक्स हो रहा है तो इसी का प्रॉब्लम है, और ऑयल के अंदर पानी मिक्स हो रहा है तो हेड के अंदर प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसका अभी हम पूरा क्लीनिंग कर लेते हैं और इसका जो रिंग वगैरह है सब चेक कर लेंगे कि रिंग विंग कहीं से कटी ना होनी चाहिए, नहीं तो क्या है वो रिंग कटी होगी तो भी ऑयल और पानी का मिक्सिंग होने का प्रॉब्लम रहता है। तो अभी हमने ये आप देख सकते हो ऑयल कूलर स्विफ्ट, तो ये वाला ऑयल कूलर हमने ला दिया है अलग से। तो पूरा इसके लिए असेंबली चेंज करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ये हज़ार से पंद्रह सौ रुपये के कॉस्ट में पूरा कंप्लीट फिटिंग विटिंग ओके ओके हो जाएगा। तो इसके लिए आप देख सकते हो ये ब्रांड न्यू हमने मंगवा दिया और ला दिया फिटिंग। अभी इसका हम कर लेते हैं। तो आपको दिख रहा होगा इसके अंदर ही जो है वो ऑयल पानी मिक्सिंग का प्रॉब्लम होता है वो इसके अंदर ही रहता है। तो इसके लिए पूरा फिल्टर असेंबली चेंज करके ज़्यादा खर्चा नहीं करना है हमें। तो अभी इसका फिटिंग हम करेंगे, इससे पहले इसकी रिंग वगैरह कैसे चेक करनी है आप देख सकते हो। तो इसमें आपको दिख रहा होगा ये पानी वाला भाग है, इसकी इसके भाग की रिंग चेक करेंगे, और इस तरफ का ऑयल वाला भाग है। तो ये इस तरफ ऊपर वाला ऑयल और ये पानी, इस तरह से दोनों भाग अलग अलग रहते हैं। तो दोनों की रिंग हमें चेक कर लेनी है, रिंग कहीं से कोई भी ख़राब नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह से हाथ घुमा के आपको इसका पूरा रिंग वगैरह सब चेक कर लेनी है। फिर इसके ऊपर आपको इस तरह से इसको लगा देना है। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, इसके लिए पूरा असेंबली चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इतने में ही आप इसको कम खर्चे में फिटिंग करके पार्टी का खर्चा बचा सकते हो। तो इस तरह से आपको दिख रहा होगा अभी तो फिटिंग हो रहा है सभी इसके सारे बोल्ट हम फिटिंग कर लेते हैं। थोड़ा मैं वीडियो को अभी फिर से भगा देता हूँ।
तो अभी इसका सारा फिटिंग अभी कंप्लीट पूरा फिटिंग हो गया है ये। तो अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। एक तो हमें इसका क्लीनिंग करना है अभी coolant बॉटल का, और दूसरा करना है हमें रेडिएटर का क्लीनिंग। तो पहले इसके अंदर डीजल डाल के हम इसको सर्विस करवा लेते हैं और रेडिएटर वाले को रेडिएटर हम पाइप वगैरह निकाल देते हैं इसकी, और रेडिएटर को क्लीन करवाने भेज देते हैं रेडिएटर वाले के पास। तो अभी इसका आप देख सकते हो पूरा अभी रेडिएटर वगैरह हमारा क्लीन होके आ गया है और हमने पूरा कम्प्लीटली फिटिंग कर लिया है। पूरा पूरा हमारा पार्ट फिटिंग हो गया है। तो अभी हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। अभी हमारा खाली है, थोड़ा बहुत हमने डाल दिया पानी, फिर से थोड़ा बहुत पानी डाल के इसको गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। पहले इसके अंदर पानी डाल देते हैं।
ચાલુ કરો, સ્ટાર્ટ કરો.
अभी हमें इसके अंदर coolant नहीं डालना है, अभी एक दो बार पानी हमें इसका निकालना पड़ेगा। तो पहले हम इसमें पानी डालेंगे और गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है हमारी।
થોડું આ
तो इस तरह से स्टार्ट रख के कम से कम मिनट के आसपास हम इसको स्टार्ट रखेंगे इसी पोजीशन में, खड़ी गाड़ी स्टार्ट रहेगी।
થોડા વેટ કરી લે.
क्या है ना, अंदर जो ऑयल वगैरह होगा तो अंदर का पानी सब गर्म हो जाएगा, तो अंदर जो coolant वाला पानी है वो सब गर्म हो जाएगा, तो ऑयल ऑयल जो होगा वो पानी में ऊपर आ जाएगा।
થોડું પાણી નાખતા રહો એટલે અંદર જે હોય ને.
तो इसके ऊपर हमने जो ये ऊपर कैन लगाया हुआ है वो coolant बॉटल के अंदर, इसमें इसीलिए ज़्यादा पानी हमने थोड़ा एक्स्ट्रा रखा है ऊपर, क्योंकि जो ऑयल ऑयल होगा वो ऊपर की साइड आ जाएगा। तो अभी तीस मिनट के आसपास हो गए और अभी आप देख सकते हो coolant के अंदर जो ऑयल थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत अंदर था, बचा था, वो भी इसके ऊपर आ चुका है। तो आपको दिख रहा होगा वीडियो में, जो ऊपर ऊपर है वो ऑयल है। इसको हम फिर से ये वाला पानी निकाल देंगे, तो ऊपर ऊपर से क्लीन करके पानी पूरा निकाल के फिर से सादा पानी अभी डालेंगे। तो अभी इसका पूरा पानी वगैरह निकाल लेता हूँ मैं।
अभी फिर से हमने दूसरा पानी अंदर डाल दिया है पूरा निकाल के, और आप देख सकते हो अंदर एकदम से क्लीन हमारा रेडिएटर वगैरह सब क्लीन है और अंदर से पूरा क्लीन हो चुका है अभी। तो अभी आप गाड़ी का हीटिंग चेक कर सकते हो, तो हीटिंग भी देख सकते हो आप, कंप्लीट है। और अभी इसमें हम पानी रखेंगे, पचास एक किलोमीटर पचास सौ किलोमीटर चलेगी तब तक इसमें ये पानी रखेंगे, उसके बाद इसके अंदर coolant डालेंगे तो क्या है जो ऑयल वगैरह रहेगा वो सब निकल जाएगा। तो दोस्तों इतना ही था वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।